Hey buddies up guys, this is Anmol back again with a new video and guys Sony ने जो है वो worldwide 500 million consoles मतलब total consoles अपने वो worldwide बेच चुके हैं तो उसी घुची में उन्होंने PlayStation 4 Pro का एक limited edition जो है वो launch किया है तो इस वीडियो में हम उसी limited edition के परे में बात करेंगे कि उसके design कैसे है कब आपको खरीदने के लिए मिल जाएगा उसका price क्या पूरी information के लिए इस वीडियो को शुरू सरे करें तक पूरा देखना लगाओ seatbelts चलते है और क्या सबसे पहले बात करते है कि Sony ने बेचे total 500 million consoles worldwide तो उसी नमबर को लेते हुए उन्होंने यह जो console launch किया है उन्होंने ऐसा decide कि सिर्व इसकी 50,000 copies ही बनेगी मतलब ऐसे 50,000 इस consoles worldwide बेचे जाएंगे बस और उसके बाद जो इसकी production रोग दी जाएगी थोड़ी सी इस console के बारे में बात करते है सबसे पहले जो factorize को है इसके design को लेकर जो design है वो PlayStation 4 Pro जैसा पहले औरिजनल वाला PlayStation 4 Pro ता वैसा नहीं है बिलकुल भी इसकी जो बोड़ी है यह बिलकुल translucent है और इसका controller भी बिलकुल translucent है अब controller तो पहले भी आते थे ऐसे transparent वाले आपने देखे होंगे जिसके आर पार आपको अंदर आपको सब कुस दिखता है उसक बताई पहले भी हैसा available है लेकिन थोड़ा blue color में यह कर दिया इस बार और इसके अलावा जो उपर PlayStation का logo आता है वो gold में आपको देखने को मिलेगा और सामने जो आपको एक copper की strip देखने को मिल रही होगी अब यह लगता तो है खाली show के लिए है लेकिन आप इसको अगर पास नमबर मिलेगा 300-50,000 तो इसका मतलब है आपका जितना नमबर काम होगा आपका console उतना ही जादा limited edition होगा आपके पास अगर किसी भी तरह से जो सीरेल नमबर जिस console का one है वह आ गया तो वह काफी जादा limited edition में आएगा और आप उसको बेच भी सकते हो काफी जादा प्राइस यह तो बात हो गई पूरे design की अब बात करते है hardware की सो जो hardware है वो हमारा PS4 Pro ता original वही सेम है तो से एक major फरक लाया गया है वो है इसके space को लेकर HDD space को लेकर basically तो जो सबसे बहुत प्लेस्टेशन 4 फैट लाँच हुआ तो वह था 500GB मोडल में जो कि काफी जादा कम था जो गे TV हो गया अब आप 17-18 गेम जो है वो लोड कर सकते हो अपने PlayStation में यह जो PS4 Pro का Limited Edition आ रहे है इसमें आपको inbuilt 2 TV की hard drive देखने को मिलेगी जिसमें आप easily 37-38 titles जाल सकते हो अब space तो यार उनमें भी बढ़ जाता था खोलके मतलब आप hard disk को extend कर सकते थे लेकिन इतना जंजट कौ console खुलवाने में तो gamers के लिए काफी जादा ही है मतलब खुशी की बात होगी कि आपको box के अंदर ही 2 TV का मिल जाता है तो वैसे आप hard disk external भी लगा सकते हो पर उसमें पैसे आपको extra देने पड़ेंगे तो इस अच्छा है इस Limited Edition में आपको already 2 TV मिल रही है इसके बाद बात करत बाकी मैं personally तो मेरे को पसंद नहीं है मेरे को ऐसे horizontally जो इसका डेजाइन है वह best लगता है बाकी कुछ लोगों को अच्छा लगता है कि ऐसे वह vertically भी खड़ा रखते है तो उनके लिए यह जो stand है आपको box में ही मिलेगा साथ में इसके अलावा आपको box के अंदर ही मिलेगा PS camera तो यह भी काफी अच्छी बात है आपको box के साथ ही camera भी मिल रहा है bundle में ही इसके बाद बात करें आप इसे ले कब सकते हो so 24 अगर्ष से इसकी जो है online pre-order start हो जाएंगे आप book कर सकते हो और September के last तक कह रहे है कि stores में यह available हो जाएंगे लेकिन मैंने आपको जैसे की बता है 50,000 ही यह सिर्फ units जो है पूरी produce करेगी company तो बिक जाएंगे काफी जल्दी मेरे हिसाब से तो one serial number जिस भी गोवस बन देगी तो मतला किसमत जाग जाए यह ऐसे समझ लो आप बिल्कुल अब बात करते है इसके price के बारे में so Indian price की तो अभी तक को information ऐसी नहीं आई है लेकिन US price की बात करेगा dollars में तो यह आपको 100 dollar महंगा मिलेगा PS4 Pro 1 TV वाले model से तो उसका price जो था वो US में है वो है 400 dollar और यह आपको available होगा 500 dollars में जो की के लगभग 25% जो है original PS4 Pro का जाधा है price में तो अगर आप यह 100 dollars दे रहे हो extra तो यह आपको worth है या नहीं है इसके बारे में भी सब बात करते हैं वह सबसे बहले बात करें कि इसमें आपको 2 TV inbuilt मिलती है hard drive आपकी तो जो normal PS4 Pro था उसमें 1 TV मिलती है अगर आप 1 TV extra लेते हो तो Amazon से वो लगभग 50 to 60 dollars के बीच में extra cost करेगी आपको तो यह 60 dollars हमारे totally बच जाते है इस वाले limited edition के साथ इसके लाबग जो vertical stand हमे free मिल रहा है इसके साथ वो भी लगभग Amazon पर 30 dollars का अगर हम dollars में बात करें US price की तो वो भी इसके साथ free मिल रहा है तो हमें लगभग 30 dollars भी इसमें include करने चाहिए इसके अलावा जो PS camera है उसकी भी cost जो है Amazon पर 60 dollars के around है तो वो भी इसमें free मिल रहा है तो यह total अगर आप करो तो 500 dollars का और इसके अलावा यह limited edition है अलग से आपको design मिल रहा है वो तो bonus है ही है मेरे हिसाब से जो भी यह सब लेने का सोच रहा था मतलब PS4 pro भी उसे लेनी थी camera भी लेना था vertical stand भी लेना था तो वो तो बिलकुल यह combo के लिए जा सकता है तो भाई limited edition है सबसे पहली बात और बढ़े पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मैं गेमिंग से related वीडियो जो लाता रहता हूं time to time और instagram का username स्क्रीन पर वहाँ पर बीजा के जरूर फोलो करो आने वाली वीडियो के अपडेट देता रहता हूं या आपक एक और exciting वीडियो में till then goodbye and as always तीखे रास्तों पर नहीं पढ़ना फीका बाई